मैं नाम डॉक्टर प्रीती जिंदल है मैं डेली हार्ट हॉस्पिटल बठिंडा में as a IV specialist काम कर रही हूँ अगर देखा जाए तो आजकल के दुनिया में जो बांचपन है, infertility है, उसकी दर बहुत जादा बढ़ रही है, हमारे पास जादा 25 वों में से सारे बांचपन की शिकार है, इसके मुख्य कारण जो है, वो दोनों ही हो सकते हैं male भी और female भी, हाला कि जो male जो पुरिश होते हैं वो इस बात को जल्द जल्दी मानते नहीं है कि हमें भी कमी हो सकती है, पर हाँ उन में कमी हो सकती है तो 40% मेल में कारण होते हैं, 40% फीमेल में कारण होते हैं और 40% दोनों में कारण होते हैं अगर कोई कपल हमारे पास आता है, अगर उसके दोनों की जांच की जाए हस्बिन की और वाइफ की, तब ही हम कारण का पता लगा सकते है कि किसमे कारण है उसका कारण के इलाज किया हो सकता है अगर हम ये बोले कि हाँ सिरफ वाइफ की ही जाँच किये जाए और पती की जाँच ना किये जाए तो ये जाँच अधूरी है तो इसका पूरा करने के लिए पहले दोनों कपल को ही जाँच करवाने चाहिए और जांज की अधार पे उनमें कारण किया है उसके अधार पे हम उनका इलाज कर सकते हैं आम तोर पे अगर शादे के एक साल तक बच्चा नहीं हो रहा है इसको हम बांचपन कहते हैं एक साल तक बच्चा नहीं होने के बाद आपको डॉक्टर के पास आना चाहिए आपने को टेस्ट करवाते हैं बेसिक टेस्ट करवाते हैं जिसमें हम देखते हैं अंडेदानी कैसे काम कर रही है उनके हॉर्मन की टेस्ट कैसे हैं उनकी बचेदानी की दिवार कैसे बन रही है और पती की शुक्रानियों की जाच करते हैं अगर इन सब टेस्ट की रिपोर्ट नॉर्मल आती है तो ऐसे कपल को हम थोड़ आइम और भी देते हैं ताकि वो वेट करें और प्लान करें प्रेगनेसी के लिए पर हाँ अगर कोई कारण मिलता है उसके साब से बहुत सी प्रक्रिया आजकर अविलेबल हैं जिससे हम उनका इलाज कर सकते हैं जैसे अगर किसी में अंडा नहीं बन रहा तो अंडे की दवाईया होती हैं बनने के लिए अगर किसी की ट्यूब खुली है या बंद है तो बंद ट्यूब का इलाज भी हो सकता है अगर किसी के आदमे में शुक्रानों की कमी बहुत जादा है उसको भी हम काफी हद तक ठीक कर सकते हैं अगर सब कुछ करने के बावजूद भी कोई भी इलाज काम नहीं आ रहा फिर हमारे पास आजकर IVF की टेकनीक भी मजूद है IVF का मतलब है इन वीट्रो पर्टलाजेशन जो प्रक्रिया अंडे और शुक्रानों के मिलने की शरीर के अंदर होनी चाहिए उसी प्रक्रिया को साइंटिफिक टेकनीक से हम लोग बाहर करते हैं जिसको हम IVF पोलते हैं और इस प्रसेस के आजकल रेट और रिजल्स के बात करें तो बहुत जादा अच्छे हो गए है तो जो आजकल पहले बांश्पन एक अभिशाप आना जाता था वो आजकल अभिशाप नहीं है उसका इलाज अगर समय रहते पर कया जाए तो इससे हर घर में जो बच्ची की किलकारी है वो गून सकती है और आपका जो मा बनने का सपना है वो पूरा भी हो सकता है तो यही मैं आपको सलाह दोंगी अगर आपके घर में कोई प्रॉब्लम है आपके वाइफ में कोई प्रॉब्लम है या हजबन कोई प्रॉब्लम है उससे अपकी प्रॉब्लम का इलाज हो सकता है पर उसके लिस्प से ज़्रूरी बात है वक्त सही वक्त के आपको डॉक्टर के पास आके इलाज करवाना होगा ताकि हम उस चीज का इलाज कर सके और हाल में ही जो आई-विफ टेक्निक उससे भी काफी लोगों को जो इस रिजल्ट का अनभव हो चुका है धन्यवाद